नमस्कार आप देख रहे हैं जगत नियूस 24 और मैं हूँ आपके साथ तरुम शर्मा आईए नज़र डालते हैं आज की बड़ी खबरों की और मामला जिला जौन सी के कौ्टवाली गर ऑठां तरुम रमपूरा का है जहां पर विद्यू दूएत पंखा भरने को लेकर दबंगो की द्वार व्यक्ति तवारा पंखे के विवाद को लेकर दुकानदार के घर आये और दुकानदार के साथ मार पीट करने लगे पिता को बचाने की चक्कर में मौके पर उसकी लड़की बीच में आ गई जिसको दबंगो ने बेरहमी से पीटावा को लहडी से प्रहार कर दिया आनन फानन में परजनों के द्वारा गाहिल लड़की को प्रात्मिक स्वास्त केंद्र गर उठा लाया जा रहा था समचार लिखे जाने तक लड़की के पर जनों के द्वारा भी तक कोई थाने में तहरीर नहीं दी गई है वहीं पुलिस का कहना है कि तहरीर आने पर आरोपियों के खिलाफ कानूनी का द्रबाही अमल मिलाई जाएगी फिलाल उप्रोक्त घटना से गर उठा में कानून का खाफ सम्माप्थ होता जा रहा है देखिए अनल कुमार शर्मा की रिपॉंट प्रिंस ये बताओ आपकी बहन घायल क्यों आई है यहां पर क्या होगी अमरे भाई बिजली रिपेरेंग का काम करते हैं इसलिए उनके पंखा भरवाया गया है पंखा सईनी होने के कारण मार पीट कही है मार पीट के बाद पर फिर सर्म खरच के होगा प्लादी भी मारे गई नाक करते हैं तो बेहन के साथ क्यों मार पीट की गई बेहन पीच में आ गए थी पापा को मार रहे थे लोग पापा को मार रहे थे क्या कर्या झाली यांण है यहां देनरे लगे मानने ही हैं जब मार पीट हुई तो कि अटने कर चाने कर सातर जाने मांग लें हमारी तिंजाने करते चाहिए बार त्य हैंग सब्सक्राम जर्यावरे कषज़ें